दिल्ली जबान नी गजलो सामबड़ा माटे आपने आजे इंहां बदा भेगा थाईया छिए अने एना माटे हुँ सवथी पेला आमंत्रण आपपा जही रहे हो छुँ आजना कवियत्री हर्श्वी पतेल प्लीज आओ अने सवथी पेला आपनू स्थान गरहन करो हर्श्वी प्लीज बेन गजलो लखे छे अने साथे शिक्षिका छे त्यार बाद एमनों इंट्रोड़क्शन ताहा आप शे अटले हुँ अत्यारे थोड़ू नानू नानू इंट्रोड़क्शन आपी ने बुलाई रहे हो छुँ पूर्वी ब्रह्मभट जे अमदावाद ना वतनी बोज कवीता साथे इमनों खुबच सारो नातों रहो छे त्यार बाद कवी संकेत के जे बिल्दिंग कंस्ट्रक्शन साथे जोड़ायला छे अने अत्यारे कवीताने पण साथे-साथे आकारापी रहा छे कवी हरजीद, एकसय दवे, प्याय थिंगाराश मुले एक जन अनौंटल भॉह ऑलूध नोगम हजु येद नोकरीमा छे विरधुए अने छेल्ले हूं बुलावा जे रहे हुछु लिविंग लेजेंट जयन्त पर्मार के जो गुज्राती उर्दू अने गणी भाशाओं में कवीता लखे छे जयन्त सर्क प्लीज वेलकम उन स्टेज थैंक यू अब आटला बता कवियोंने हूं एक साथ है तो नहीं संपाड़ी शको इतले ताहा ने आगार नो दोरापी दो अच्छू मरिया बच्छी थैंक आगे सो मच अ अ अ अ अ अ अ अ जगतना वासमा आवी, रदैना वासमा जईये जगतना वासमा आवी, रदैना वासमा जईये दिवाने आममा बैसी, दिवाने खासमा जईये गुजरात लिटेचर फेस्टिवल ना अदसमी सेजन ना दीवाने खास सेशन मा नहीं तहां मनसूरी दीवाने स्वास पुर्वक आप सव मित्रों नो स्वागत करूछू मोगल बास्टाओ जारे कुतना कोई वफादार थी नाराज था जाता तो वफादार पन हो है इसलिए हमने सजा तो नो आपी शका है इसलिए हमने हजना सफार उपर रवाना करी देता आजना जे आधुनिक राजा हो जे राम मोरी नश्याम पारेक साइब जिवा लोको सजा रूपे वफादारों ने कभी सम्मी लनना संचाल बनागी देता हुए ज़िए संचाल बनागी वात निकली तो दस बार वर्ज पहला ने प्रसंग याद आवेच्छा है मुझे रहे को याद आवेचे तो मने याद ना आउता हुए तो यारी करी ना आ लो हुए तो तइयारी करी ना आवेखु है वह स्कॉंटेनियुस का सुन आवेखु है कहिए वह मुशायरा माते अमंत्रान आवेलू। अवे इमुशायरानों मॉडल यहातु के बे सीनियर कवी और बे युवा कवी। वह आजे पन युवा चुक। गुजराती मां पचास वर्स हुदी युवा चाली जाए। अमारा मधु पटेल बैठा आजे कसे। अमारा मधु दादा गया वर्से senior poet हैं, एक कावन माँ बेठ वैठू हैं तो युवा कवी मा हुँ अनन्त राठोड था अनि था ने senior कवी मा राजे स्वियास मिस्किन साइप अन्ने माधव रामानुस साइब था तिया गया इतले खबर पड़ी कि राजे स्वियास मिस्किन साइप संचालन करसे तो बहुज एक्साइट तो एमना संचारान में प्रतम वखत पठन तुमारू तो नहीं तो कही रिते रजू कर आपने नहीं दी तो भी शू बोल से पहला अनंत राठोड नू नंबर आविए तो एमें कहीं हुँ कि हिम्मत नगर्ति आवेला भाई श्री अनंत राठोड पठ मने के अवे भाई श्री ताहा मनसुरी पठन कर से इतले जारे एक कल्लाक मा नव कव्यों हता निरा में कव्यों के संचालन करवा नुजए मैं कुदू भई मिस्किन साहब जे उस संचालन था से इना थी वधारे कहीं जग्या छे नहीं लेना कि दू के ना आपने समय मढ़े इसने आठ मिनित ये पठन कर से अगरा ना आपकी कनना करो दस मिनितनो समय चे दरेक कवी आठी नव मिनित पठन कर से वच्चे एक थी बिए मिनित हूं लईश्चे अजना कार्यक्रम नु टाइटल चे के हो गुर्जरी नियोत के उर्दू नियोमरीज गजलो फक्त लखाय बेचे दिल्नी जुबान मा गुजराती भासानी साथे साथे आ मन चुक पर उर्दु ना कवियो पन हाजर ले मन्न थाए जे कि उर्दु परंपराने पन आपने साथे लईने चाली ने करवां अधियक्स्ता में अखों मुशायर ocha ऐ ये पन कवी पठन करवा ये अधियक्सि Richardson रजा मांगें स्पोर फैस्के्ट अमा ना किवां कई刑 अपड़े विरल जेवा मीता नु宪्री न मोच्जों इनày ठाई कै 안 हुए हुए है महांच के वानुए वानौ आपने लिए लखी लाग कहा ना तो मने याज चला हुए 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 यहां हे चली संधी जाए हुए अड़ा मन्च ऊपर उर्दू कवीत फोए अनुए जादू गराजर छे है एक आख नाम जे भारत नहीं पने जिया अरुदू भा जानी आपने आप ना प्रथम कवीत्री तरफ आगढ जवुँछे। किमकारविना किटल खिशेर साथे पूर्वी भ्रमबट ने विनन Glas every शेडि श्रीर सवा जेवी गजल शंबडवीद्यो सिधी साधी अदम जीविकाखी नी सवीता जेवी पुर्वी बेंड ने विनंति करूं के जीवी काकी नी सवीता जेवी कवीता और रजू करें। हमारे इमेजीनच करवानुच जीवी काकी नी दिकरी भी से। नमस्कार। एक मतला आने बैशेर थी शरुवात करूशू। के स्वीकारी माउन में अहिया सभानी लाज राखी छे। रहस्यो होठ मादाबी घणानी लाज राखी छे। में मुकी विश्वास महरा पर जुओ रस्ता कठीन आप्या, मैं एना पर सतत चाली खुदा नी लाज राखी छे जरा हदपार ढोडाती हती कागण उपर एथी, गजल अड़ी लखी ने मैं व्यथा नी लाज राखी छे के जगमा चहल पहल बधी ये बर करार छे, मारा मर्या पचीनी अप पहली सवार छे के स्वासों नी आवजावने जिववू गणे छे जे, इलाज एम नो करो नक्की बिमार छे ने क्या छे खबर फरी अहीं आवशू के नहीं, बस आपनी तो आ धरा पर एक लटार छे ने मतला छे के सीवी शकाए होट कलम क्या सीवाई छे, कागण उपर रदै मुकू त्यारे जिवाई छे ने हुँ पास थाई बताऊचू त्यारे जियारे पन, हुँ पास थाई बताऊचू त्यारे जियारे पन, अभ्यास क्रमनी बाहरना प्रश्नों पुछाई छे ने सींगिंग बर्ड शोखती लावया छो पन कहु ए पाँजरे रडे तो बधा समझे गाई छे ने आ थोड़ू थोड़ू बहु थयू जोखाम उठावयार एक आखरीज दावतू जबर लगावयार ने आशू के दरवकद तु बनावे मनेज ज़ाड आशू के दरवकद तु बनावे मनेज ज़ाड क्या रेक तो मनेई कुहाडी बनावयार ने ना आवे आम कोई खबर तारी काडवा ना आवे आम कोई खबर तारी काडवा करेवू तारा मौत नी अफवा उड़ावयार ने बदलायू ना कशू आखोमा भेज छे बदलायू ना कशू आखोमा भेज छे पहला हतू जे दुख हजू एनू एज छे ने तारा मलम बदल घणी आभारी छू समय के तारा मलम बदल घणी आभारी छू समय डाबी तरफ छता हजू दुख्या करेज छे ने चालो रहस्य कही दऊचू आजे आपने कागड कलम ने शब्द थी चहरानों तेज छे ने गजल छे के सामे मन्जिल होई त्यारे थाकवानों श्राप छे सामे मन्जिल होई त्यारे थाकवानों श्राप छे ने उपर थी रात आखी जागवानों श्राप छे ने एक तो अंतर मुखी ने बेट मां आसू मल्या एक तो अंतर मुखी ने भेट मा आसू मल्या, एमा पाचू आखे काज़ आंजवानो श्राप छे, फिलसुफी ये जानू छू के भूलो अने आगल वधो, शू करू? आगात एक पंपाडवानो श्राप छे, खोखला खंडेर जेवु होई जीवन ए छता, मल्मली चादर सदाए ओढ़वानो श्राप छे, ने अंतिम शेर छे के हां बधा जीरवाई गया, पन श्राप आ भारे पड़ियो। साथ छूटी गया पची, जे जीववानो श्राप छे, ने अंतिम गजल छे, के मतलब छे एटलो, हवे खुदने मड़ा शे नहीं। मतलब छे एटलो, हवे खुदने मड़ा शे नहीं। दुनिया ने गंबू होई तो, गंतू करा शे नहीं। छो बार थाई जाओ, गायक ना व्रुंद थी, खोटा सुरो गवाई, तो जीली शकाशे नहीं। शाही बनी ने एज कलम मा भराई छे, जो दर्द ना रहिऊ, तो कशू पण लखाशे नहीं। शेर छे के, मारा स्वभाव नीचे आ विशेशता, पण शू करू। मारा स्वभाव नीचे आ विशेशता, पण शू करू। माफी तो आपी दव। पण गुनो भुलाशे नहीं। नहीं विश्वास राख जो कि समर्पिद सदाचू पन और प्रेम बेम एबधू साबित कराशे नहीं विश्वास राख जो के समर्पित सदा चू पण आ प्रेम बैम ए बदू साबित कराशे नहीं ल मतलब चेत लो हवे खुदने मडा शे नहीं दुनिया ने गम्वू होई तु गम्तु कराशे नहीं कितला क्लोको अभियास क्रम भाहन ना प्रश्णों माई पास था ही जता होचा है हमारा विरल ने सिक्सा का कुछ पेपर आगली राते आपी देता है तो है मांड पांतरी से पूँखतो पन मंच उपर भणेला गणेला लोको है नो एक फायदा ये छे कि जो आठ मिनिट नू कीदू इटले बैसी जाए ने खबर चे के मोबाईल मा स्टॉप वोच नाम नू एक बहुं मस्त फंक्शन आ रहे छे हमाय वड़ो द्रामा बेजार वीसमा जिया लेफ नो जेक मुशायर हो आतो वीरा लक्षय बदा आजया रहता त्याना एक स्थानिक कवी नमारे जब्ब पकड़ी ने बेसाडवा पड़ें कि बाई पाच्छड दस जन चे भी जा ओगनिस मिनिट पछी में छेले कंटाड़ी ने अमनो जब्बो खेंचे लो जे दी आप बदा सामभडी रहा चो पूर्वी बेन ने सामभड या ये तो साबीत था ही गयूं कि यहां शौखी नने सम्झू बनने प्रकार्ण ओडियंस चे शौखी ने खबर चे कि आपने क्या दादा पी सारा शेर पर अने शौखी न ओडियंस चे जने इतली खबर कभी अन्वर जलाल पूरी न चार मिस्राती बास शरू करी है जो बुली गयों लखी न लागए तो याद चाहिए के मुसल्मा शीख और हिंदू बोलता है जोगानु जोग त्रौनेक आजर चाहिए के मुसल्मा शीख और हिंदू बोलता है सरों पे चड़कर जादू बोलता है अभी तहजीब जिन्दा है हमारी अभी यह शहर उर्दू बोलता है यह जो उर्दू है वो खालिस हिंदूस्तानी जबान है इसका किसी भी और मुल्क या मजहब से कोई रिष्टा नहीं और यह जो उर्दू है यह महबत की जबान है एहतराम आदमियत की जबान है इस जबान में कच्रा साफ करने वाले को या पैखाना उठाने वाले को भंगी नहीं कहा जाता हलाल खोर कहा जाता है सनद दे दी जाती है कि अगर हलाल रिज्क किसी का है तो मेहनत करने वाले का है इस जबान में पानी पिलाने वाले को जिसे आप भिष्टी कहते हैं दर असल वो वर्ड है बहिष्टी बहिष्टी यानि जन्नत यानि की सनद दे दी जाती है कि पानी पिलाने वाला जन्नत का हगदार हो गया यह महबत की जबान है यह फरोग इंसानियत की जबान है और इस आदिल किसे पुकारे तामीर के लिए पत्थर उखड गया है घजल के मजार का, आपना गुजराती ना उदुवार आदिल मनसूरी एककच्छ हो, वच यह अलग अलग ना समझता, कि पत्थर उखड गया है घजल के मजार का, जो मेरा अगला शायर है, वो सिविल एंजीनियर ह मगर कभी-कभी उर्दु अदब की मरम्मत भी कर लेता है और तामीर भी, मैं बड़े अदब से पेश करना चाहूंगा जनाब संकेश शाह साहब को, उससे पहले नवास दिवबंदी साहब के चार मिश्रे, कि जी भर के अभी तो उसे देखा भी नहीं है, जी भर के अभी त जी भर के अभी तो उसे देखा भी नहीं है, मतले के लिए मिस्रा भी नहीं है, आखों से हुआ है अभी आखों का तारू हो कौन है, क्या नाम है, पूछा भी नहीं है, जनाब-ये संकेश शाह साहब सदर मोहतरम की इजाज़त के साथ की नए जजबात है कुछ और असर कुछ जाविय का है नए जजबात है कुछ-और असर कुछ जाविय का है घondere में गजल में जो这个िक खेला है मियासब काफिय का 보는 नए जजबात है कुछ और असर कुछ जाविय का है गजल में जो भी खेला है मियां सब काफिय का है और तुझे खुश देखने को जो जवाबी तार लिखता था लोब इस आखरी खत में पता उस डाकिय का है तुझे खुश देखने को जो जवाबी तार लिखता था लोब इस आखरी खत में पता उस दाकिये का है और अगर मेरी जो मानो तो जहां में दुख नहीं कोई जिसे जो रंजिशो गम है फकत वो चाहिये का है कि अगर मेरी जो मानो तो जहां में दुख नहीं कोई जिसे जो रंजिशो गम है फकत वो चाहिये का है और एक गजल से कुछ शेर देखिए कि ठीक हो जाएगा सब तुमने कहा था नहीं हुआ ठीक हो जाएगा सब तुमने कहा था नहीं हुआ यार मेरे ये दिलासा भी दिलासा नहीं हुआ झाल से कि ठीक हो जाएगा सब तुमने कहा था नहीं हुआ यार मेरे ये दिलासा भी दिलासा नहीं हुआ और यार मेरे ये दिलासा भी दिलासा नहीं हुआ और हाथ पकड़ो फूल दो बाहे गले में डाल लो हाथ पकड़ो फूल दो बाहे गले में डाल लो इश्क में हमसे फकत ये सब तमाशा नहीं हुआ कि हाथ पकड़ो, फूल दो, बाहे गले में डाल लो, इश्क में हमसे फकत ये सब तमाशा नहीं हुआ और यू तो अकसर लड़ जगड कर हम सुलै कर लेते थे, अपके कुछ ऐसा हुआ कि अपके ऐसा नहीं हुआ यू तो अकसर लड़ जगड कर हम सुलै कर लेते थे, अपके कुछ ऐसा हुआ कि अपके ऐसा नहीं हुआ और हमको जब भी गम मिले और तेरा शाना नहीं मिला हमको जब भी गम मिले और तेरा शाना नहीं मिला आदतन तो रोय पर वो रोना रोना नहीं हुआ कि हमको जब भी गम मिले और तेरा शाना नहीं मिला आदतन तो रोय पर वो रोना रोना नहीं हुआ ठीक हो जाएगा सब तुमने कहा था नहीं हुआ एक गजल कि हिस्से में मेरे कोई सितम दस्तयाप हो हिस्से में मेरे कोई सितम दस्तयाप हो एहले सितम से इलत जा वो बेहिसाब हो हिस्से में मेरे कोई सितम दस्तियाब हो एहले सितम से इलत जा वो बेहिसाब हो और जिस दिन भी ठान लेगा मुझे भूलने की वो जिस दिन भी ठान लेगा मुझे भूलने की वो मैं खुद दुआ करूंगा के वो कामयाब हो कि जिस दिन भी ठान लेगा मुझे भूलने की वो मैं खुद दुआ करूंगा के वो कामयाब हो और तनहाईयों मेरी ना मुझसे मिला करो मैं चाहता नहीं मेरी आदत खराब हो तनहाईयों में मेरी न मुझसे मिला करो मैं चाहता नहीं मेरी आदत खराब हो और खामोश रहके तुझसे करूँगा वो एक सवाल खामोश रहके तुझसे करूँगा वो एक सवाल जिसके जवाब में तु फक्त ला जवाब हो और एक रोज ऐसा हो कि मैं घबरा के उठ पड़ूं एक रोज ऐसा हो कि मैं घबरा के उठ पड़ूं एक आश ये जो जिन्दगी है कोई खाब हो कि एक रोज ऐसा हो कि मैं घबरा के उठ पड़ूं एक आश ये जो जिन्दगी है कोई खाब हो और इस जिन्दगी से और तो क्या चाहिए मुझे इस जिन्दगी से और तो क्या चाहिए मुझे या तू हो या घजल हो या तो फिर शराब हो इस जिन्दगी से और तो क्या चाहिए मुझे या तू हो या घजल हो या तो फिर शराब हो सुमझ जनता भई गम्जदा अश्क बार आँखों का गम्जदा अश्क बार आँखों का खत्म हो इंतजार आँखों का गम्जदा अश्क बार आँखों का खत्म हो इंतजार आँखों का बस वो लंब से ह्यात याद रहे क्या बरोसा है आँखों का और कुछ भी नहीं ये बीनाई है फकत एतबार आँखों का और जहनो दिल का हजार बार कसूर जहनो दिल का हजार बार कसूर होगा दो चार बार आखों का जहनो दिल का हजार बार कसूर होगा दो चार बार आखों का और लोग जिसको हया समझते हैं लोग जिसको हया समझते हैं असल में है शिंगार आँखों का लोग जिसको हया समझते हैं असल में है शिंगार आँखों का और वहम तूटा तो हश्र क्या होगा कि वहम तूटा तो हश्र क्या होगा इन सभी खुशगवार आँखों का वहम तूटा तो हश्र क्या होगा इन सबी खुशगवार आँखों का और खुआब वालों का फर्ज है लेना खुआब वालों का फर्ज है लेना जाइजा बार बार आँखों का एक चली नजब आख वसियत उन्वान चाह कि मेरी खाहिशे हैं कफस में बदन के मेरी खाहिशे हैं कफस में बदन के इन्हें पूरा होना है या खाक जल के निजी फैसला है ये मैते करूंगा वसीयत में अपनी ये लिख कर मरूंगा कि मेरी खाहिशे हैं कफस में बदन के इन्हें पूरा होना है या खाक जल के निजी फैसला है ये मैते करूंगा वसीयत में अपनी ये लिख कर मरूंगा मरासिम जो तेरे मेरे दर में आथा मरासिम जो तेरे मेरे दर में आथा रिवायत में उसका कोई नाम ना था मुझे अच्छा लगता था मिलना तुम्हारा वो बचकानी बातें वो हसना तुम्हारा मोहबबत थी न वो न वो दोस्ती थी कोई दोर थी जिससे सांसे बंदी थी नया नाम मैं उस मरासिम को दूँगा वसीयत मैं अपनी ये लिख कर मरूँगा मैं लिख कर मरूँगा वो सारी ही बातें मैं लिखकर मरूंगा वो सारी ही बाते जिने सोच कितनी ही काटी है राते है जिसने कचोटा मुझे उम्र भरियूं कि हाड और चमडी का ये पैर हन क्यों ये खौफ और दह्षत तो वहषत के मनजर अकेला में सब भी रोकूं तो क्यों कर किसी से कहूं कुछ तो कहता बिरादर ये दुनिया है सब कुछ सहे जाओ चुपकर इसी तंग दुनिया में जीना पड़ेगा इसी तंग दुनिया में जीना पड़ेगा ये मिस्रा किसी दिन मुझे मार देगा इसी तंग दुनिया में जीना पड़ेगा, ये मिस्रा किसी दिन मुझे मार देगा, फिर जन्नत की मुझको सजा भी मिलेगी, जहां मुझको हूरे और पडिया मिलेंगी, इकठे मेरे चाहने वाले होंगे, बहाएंगे टेसु कुछ आहें भरेंगे, मेरे बारे में अच्छी बातें करेंगे, कि फिर जन्नत की मुझको सजा भी मिलेगी, जहां मुझको हूरें और परियां मिलेंगी, इकठे मेरे चाहने वाले होंगे, बहाएंगे टेसू कुछ आहें भरेंगे, मेरे बारे में अच्छी बातें करेंगे, जिने ना खबर थी, मैं क्यों था और क्या था, वो मैuw ही तो था जो मुझे जानता था, ओ फानी इस दुनिया के बे नूर लोगों, ना जीतें जितम को परेशा किया है, तो फिर बात मरने के क्यों ही करूंगा, वसीयत में अपनी यह लिख्कर मरूंगा, कि फिर जन्नत की मुझको सजा भी मिलेगी जहां मुझको हूरें और परियां मिलेंगी इकठे मेरे चाहने वाले होंगे बहाएंगे टेसु कुछ आहें भरेंगे मेरे वारे में अच्छी बातें करेंगे जिने ना खबर थी मैं क्यों था और क्या था वो मैं ही तो था जो मुझे जानता था ओफानी इस दुनिया के बेनूर लोगों मेरी मौत परियों इकठा न होना न जीते जी तुम को परेशा किया है तो फिर बाद मरने के क्यों ही करूँगा वसीयत में अपनी ये लिख कर मरूँगा बहुत बहुत शुक्रिया वसीयत राशीद आरफी नों एक शेर चाहिए कि मेरी अल्लाह से बस इतनी दुआ है राशीद मेरी अल्लाह से बस इतनी दुआ है राशीद में जो उर्दू में वसीयत लिखूं बेटा पड़ ले पर चाहिएches दूने जो परके शाहिए णाने डाशीद मेरी अटरफी फोटो ग्राफ लेहा है अर्बेटाथ ऐने मारे कि वच्छे वच्छे रा ठोड़ू ब्रेक लेंज फोटो पाले उने अर्थान जो नो रख ब लेख़ा बड़ को लेख ये तरह हैंने इंग निंगले करशन दवे भावेश भट जिवा हमारा बदा कभी मित्रों यहां हजर शे हमनी आजरी नौंद लेए आये लोकों यहां ने लिद्या में यहां मन चुप पर बैठा चे मारे फरीथी तमने गुजराती कवीता तरफ लई जवाज पान यह पहला एहमद सलीम नाम ना एक कवी नी उर्दू गजल संबड़ा वीचे के मुर्दू गजल एनू पन कारान अचे ने आ गजल ना छिल्ला शेर माते हूं कायम कहतो हूँचू कि जुमारा पासे बार पंदर रजवाडा हूए छे नहीं पन हूए तो एक पंड ना राकू अचे ल्ला शेर माते बद्धा कवी ना पी दो कवी एहमद सलीम नी कवी था कि बला ये कौन से मूँ से खुदा से मांगते हैं बला ये कौन से मूँ से खुदा से मांगते हैं गनीमत है कि लुटे रे खुदा से मांगते हैं और हमारी मुफलिसी पे तंज मत करो लोगो मुफलिसी एटले गरीबी के हमारी मुफलिसी पे तंज मत करो लोगो हमें सिखाओ की कैसे खुदा से मांगते है हमारी मुफलिसी पे तंज मत करो लोगो हमें सिखाओ की कैसे खुदा से मांगते है और तहों में मचलियां बच्चों की खैर चाहती है कि तहों में मचलियां बच्चों की खैर चाहती है और साहिलों पे मचेर खुदा से मांगते है तहों में मचलियां बच्चों की खैर चाहती है और साहिलों पे मचेर खुदा से मांगते है ना अन्तिम शेर जेना माटे में आखी गजल कही हमा एक शब्द अचे जर्फ सहन सकती सहन सिलता कि हमारी बेटियों का जर्फ देख ले दुनिया हमारी बेटियों का जर्फ देख ले दुनिया हम इनके सामने बेटे खुदा से मांगते हैं हमारी बेटियों का ज़र्फ देख ले दुनिया हम इनके सामने बेटे खुदा से मांगते हैं उर्दू गजल ना इतियास मा पहला बस्सो वर्स और गुजराती गजल ना इतियास मा पहला चालिस वर्स गजराती गजल नी व्याख्याई भी हती कि गजल इटले प्रेमी का साथे नी वादचीत है उन जमानों बदलायो उ 스ु कीजरते ए般 टेखरी साथेनी बात्ची पढ़ाि होस्टा ये तियारे मुनवर श्ाणは चम्ट करें दोभिस दोभिस दो है आजनो कवी गुजराती गजल ने बेडरूम ना एकांध मा थी घंणा आंगना सुधी लावियो चे अपनी कवीत्री घंणा आंगने थी घंणा रसोडा सुधी लेगेई चे महारे अपना बिजा कवीत्री ना अमंत्रित करवा चे कर चेंश सा थे की जरा खुष्बू जरा जहाकड जरा अजवास लावियो चूँँ हूं कुजराती गजल माटेड़ाने खास लावियो चूँँ हर्ष्वी बेन, यह वसा है, शिक्सी काज है, एकली बजी दिग्री जे एमना पास है, एकली तो अमारो वीरल एकला दोरन नती बानी है, बीए, बीएड, अमना आमनु पूरु थावा माज है, अभियास्क्रम नक्की करती है, कमेटी है, एमा पन बेन है, ले मैं डिग्रीयों नुओ आओ लगू अरे माले चाहिए हौज एँगाबा बिग्रीयों, करें एस अरे है, आम तो अभी वीकॉम्स है, नुओ वादालोंको मने एमकॉम कहता हो, से कम ख़बर नाथी। चाहला, थैंक्यू प्रत्यक शेर पर बले मारी सही नथी प्रत्यक शेर पर बले मारी सही नथी मारो न होई स्वर ए गजल मैं कही नथी ने तारा सवालना न जवाबो मडे अही आ हर्श भी नी आँख छे उत्तर वही नथी पड़ती मुकी दिधी में अड़ी जितेली बाजी ए जो जिते तो आपन एमाई राजी राजी एना सिवाई कईपण बंतू नथी नविनमा एना सिवाई कईपण बंतू नथी नविनमा एना स्मरण नी साथे चाले छे इश्क बाजी ने पूछा करे छे एपण मारा विशे बिजाने तब्यत अमारी एवू जानी न ताजी माजी ने जो कई खपए तो केवड एक शुद्ध भावना बस खादी हती ने कृष्णे वीदूर ना गेर भाजी ने गणकारे नहीं सला हो पोता नी वात माजी बीजानी वात माँ एक उदे बनीने काजी ने पूरा थवा ने आरे उभेल स्वपन तूट्या तो काट माडनी चल करिये हवे हरा जी ने बीजी गजल जे जो रेखा भाग्य पासे थी तमें सपना मा चोरी होई तमें रंगो पुरो राते सवारे साव कोरी होई ने गणा चेहरा उपर गंबीर रेखा एम चिपकावे जुओ तो एम लागे के जाने पर्मेनेंट दोरी होई ने क्षमा वीरोनु भूषण पन अमुक माफिय छे दुषण करोशू माफ एने मात्र जेना होठे सोरी होई जिवन तो ट्रेन मां मरती भरुचनी सिंग जेऊ छे जिवन तो ट्रेन मां मरती भरुचनी सिंग जेऊ छे बधी नमकीन घटनाओ निवच्य बैखोरी होई जिवन तो ट्रेन मां मरती भरुचनी सिंग जेऊ छे जिवन तो ट्रेन मां मडती भरुचनी सींग जेऊँ छे बदी नमकीन गटनाओनी वच्चे बेख खोरी होई ने जरा शर्माड उपर थी स्वमानी सेज मर जादी जरा शर्माड उपर थी स्वमानी सेज मर जादी आ सर्जक्ता तो जाने गामडानी गोरी होई आ सर्जक्ता तो जाने गामडा नी कोई गोरी होई ने गजल छे, सामराज विस्तरियूं, सामराज विस्तरियूं, पन लागे छे फोक जेऊं, हार्या नथी, परन्तु जीत्या अशोक जेऊं, ने राखी ती जिंदगी मा एक स्मीत नी महेच छा, पाम्या छे जे कशुपन, लागे छे जोक जेऊं, ने केवी रिते लखाशे, सुखनो, कहो, शिलालेक, कुद्रत ना हाथ माँ छे, डश्टर ने चोक जेऊं, कुद्रत ना हाथ माँ छे, दश्टर ने चोक जेऊं, ने फढ़नी करी न आशा, तो कर्म खुद फढ़िऊं छे, उगी रहिऊं छे मनमा, गीता ना श्लोक जेऊं, जो तु मनेज शोधे मारामा, तो मडु हुँ, मारा थी नई थवासे, बीजाज कोक जेऊं, जो तु मनेज शोदे मारा मा तो मडू हुँँ मारा थी नहीं थवाशे बीजाज कोक जीवुँ ने गजल छे अठंग आख होई पड़ फरक कड़ी शको नहीं मने मड्या पछी तमे तमे रही शको नहीं अठंग आख होई पड़ फरक कड़ी शको नहीं मने मड्या पछी तमे तमे रही शको नहीं ने शरत गणो तो छे शरत गणो तो छे शरत ने ममत कहो तो हा ममत तमे तमे नहो तो मने मड्य शको नहीं तमे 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 नहो तो मने मड्य शको नहीं ने प्र cohesive बाद के नियम कशो नत्य हिंचता प्र public Almighty के नियम कशो न थी ऐहीचता कहूं हूं त्या लगी तमै परत्दफरी शको नहीं ने जो थय जशे लगाव तवाव थयजा जशे हूँ जो थय जशे लगाव तव थयजाई जशे हूँ ने तजी शको नहीं, ने तरण कड़ा प्रवीड हो, तरी शको समंदरो, डुबी गया जो आँखमा, तमे बची शको नहीं। ने तरण कड़ा प्रवीड हो, तरी शको समंदरो, डुबी गया जो आँखमा, तमे बची शको नहीं। सतत जीवी शको नहीं, अठंग आँख होय, पड़ फरक कड़ी शको नहीं, मने मड्या पछी तमे, तमे रही शको नहीं। Thank you. चो तरफ मात्र बेकरारी छे, बंद मुठी ने में उघाडी छे, ने छे स्मरण एनू दूखती रग, ने में सतत आंगडिय डाडी छे. तक अहलया नी जेम शापीच छे, तक अहलया नी जेम शापीच छे, आपने ठेस क्या लगाडी छे, ने आप मेडे गमे तो छे अचरज, आपने जिंदगी गमाडी छे. आपने जिन्दगी गमाडी छे, थेंक यू अन्वर मसूद नो शेर शे, के हां मुझे उर्दू हे पंजाबी से भी बढ़कर अजीज, हां मुझे उर्दू हे पंजाबी से भी बढ़कर अजीज, तो मने बदा हैं खबर पड़ी गई, के हां मुझे उर्दू हे पंजाबी से भी बढ़कर अजीज, शुक्र हे अन्वर, मेरी आखे इलाका यह नहीं। घमेज त्यारे संजाये, दाद आपी देजो कहीं में। और शेर सार हुतो। जो हुए हीँती है कोई शेर रजू करू। ने था मने न समझ महावेचे तो समझ वानूके मैं बहु उचग कलाम संभलावी दी तो। तालीप आडीद दिवानी तमारे एक वखत लदाख मुशायर हो हतो मुनवर रानाय सरस्वती नदी उपर एक कवीता रजू करी मुशायरो पत्या पची ते समय ना गुरू मंत्री एलके अडवानी एमने जही ने भेटी पढ़िया औने पुछू के जनाब कहां से हो आप मुनवर रानाय पाच हो करें हिंदुस्तान से हैंने त्यारे जही ने पचिया कवी एक गजल लखी के बुलंदी देर तक कि शक्स के हिस्से में रहती है बुलंदी देर तक कि शक्स के हिस्से में रहती है बहुत उंची इमारत हर गड़ी खत्रे में रहती है और ये अपने आपको तक्सीम कर लेता है सूबों में जुदा जुदा प्रदेश हो मा कि ये अपने आपको तक्सीम कर लेता है सूबों में खराबी बस यही हर मुल्क के नक्षे में रहती है ये अपने आपको तक्सीम कर लेता है सूबों में खराबी बस यही हर मुल्क के नक्षे में रहती है अब अवे जे कवी ने मारे बुलावा चे वर्शोती अम्दावाद मास थाई चे पर अमनु मूड पंजाब मां चे अनने त्यारे हूं कवी कुमार विश्वास ना एक मुक्तक साते हैं ने थोड़ो फेरफार करियो चेटले किया अग्गोतरा माफिस आते। अरजीतखल्सा ने आ मंतरा नाफिस। कि ये गुजराती बज्म है और ये तो अर्दू माँ का जाया है। जुबाने मुल्क की बेहने हैं, ये पैगाम लाया है, इसे दुगनी महबबस से सुनो गुजराती जुबावालो, ये अपनी मा का बेटा है, ये घर मौसी के आया है, पूछा जो उनसे आशिक को जलाते हैं, किस तरह, दामन पकड के गएर का बतला दिया कि यूं, अवे में के मा रॉमेंटिक कवी था के ये नू काराण, के हैंसम छे, क्यूट छे, हैंसम छे, ये मनें खबर जे, पन इवा बहु जो छा गुजराती कव्यों छे, जेमना पासे गल्फ्रेंड होए, साथ चू कवशू, तमें त्रोन मुशायरा मा लई जाओ, ये चौथा मा ब प्रेक अप नती है, इतला माटे है, ने इतलो सरस कवीता लखे, हमारो विरल तो है ना जी इतलो बढ़े चे, बहु वक्त हैने सीए, फाइनल ने एक्जाम आपी पास नती था तो, तमें दुआ करो पास थी जाए, नवास देवबंदी ना चार मिस्रा, विरल तरफ थी अक नजर को बुरा लगा, नजरिघ बहलाता फिर भी नजर को बुरा लगा, दीवारो दरको सारे ही घर को बुरा लगा, और खुशहाल होना मेरा, अजектив से पूँछी को बुरा लगा, कवी अकशेद अबफ़े, तहां भै समय मां थोड़ा पाछड चाली रही आज़ा थांक्यू इजाज़त चाहता हूं बन्ने मां वाचिशू पहला हिंदूस्तानी एडले के हिंदी उर्दू और पच्छी आपड़ी गुजराती एक मतला एक शेयर जह यह हालाद से जो भी मिली चविंगं चबाई थूक दी थूक दी हमने जो चक्खा इश्क चक्खा, बेवफाई ठूक दी, और मेरी कलम में एक जुबा है, मेरी कलम में एक जुबा है, दात भी है, होट भी, किसको नजाने चूम ली, किस पे सियाही ठूक दी, है और नहीं के बीच ये कैसा गुमान हम आधी सी कोई जान की आधी सी जान हम है और नहीं के बीच ये कैसा गुमान हम है और नहीं के बीच ये कैसा गुमान हम आधी सी कोई जान की आधी सी जान हम और एक गजल है कुछ शेर यही है कीमिया यही है कीमिया होना है जो आजाद मर जाना किसी दिन मौत आकर बूल दे इरशाद मर जाना तुझे हर कोई जीने के बहाने तो बता देगा मगर यह मश्वरा मेरा तुर रखना याद मर जाना लतीफें लतीफें यानि जोक्स लतीफें शायरी ड्रामा वगेरा ठीक है लेकिन तुझे दुनिया से लेनी है जो असली दाद मर जाना सिवा तेरे आमा एक शब्द चे इजाद एटले के इन्वेंट अने आदमजाद एटले के यूमन रेस मानसो सिवा तेरे जहां में खुदकुशी से कौन मरता है कहां कैसे किया इजाद आदमजाद मर जाना और वो दो ही लोग है जिनके लिए जीना गवारा हो अगर वो बोल दे तु क्यूं हुआ अलाद मर जाना वो दो ही लोग है जिनके लिए जीना गवारा हो अगर वो बोल दे क्यूं हुआ अलाद मर जाना अने गुजराती ना मुक्षेर चे ए जगानो आचितार कौंस मान कौंस बार चे ए जगानो आचितार कौंस मान कौंस बार न धारवानु चे ए धार कौंस मान कौंस बार शरीर चे जिवन्त मारू दूर थी हुँ जो उचू शरीर छे जिवन्त मारू दूर थी हुँ जोवचू आ प्राण नो कयो प्रकार कॉंस मान कॉंस बार अनू भवी शकाय शर्त पॉंच वानू ए जगा अनू भवी शकाय शर्त पॉंच वानू ए जगा प्रकाश पार अंधकार कॉंस मान कॉंस बार चड़ाव तीर कर प्रहार कउसमान कउसबार अंतिम शेर चे विचारवानी हज सुधी विचारवानी छूट चे विचारवानी हज सुधी विचारवानी छूट चे नक्याही लई जशे विचार कउसमान कउसबार एक बिजी गजलना अमुक्षेर चे के रूमनी बारी उघाडी वादड़ा पर चालतों ने चालतों हूं शहर आखू रात भर जोया करू तो कोई आवी ने मने आस्वप्न माथी काड़ जो रूमनी बारी उघाडी वादड़ा पर चालतों ने चालतों हूं शहर आखू रात भर जोया करू तो कोई आवी ने मने आस्वप्न माथी काड़ जो के पछी एक दाबडी मा स्वपन थोड़ा सांच वी ने शहर भरना बाड कोनी आँख मा आजया करू तो कोई यावी ने मने आ स्वपन माथी काड़ी पुर्व जन्मोशा महल किल्ला उपर के कांगरानी धार पर के ए समंदर रेत मा जया सांज वक्ते छीप मोती शोधता मढया हताने तू अने हूँ पुर्व जन्मोशा महल किल्ला उपर के कांगरानी धार पर के ए समंदर रेत मा जया सांज वक्ते छीप मोती शोधता मढया हताने तू अने हूँ ए बधाय द्रश्यनी तस्वीर मा जो हुँ प्रथम किल्लो पछी रेती पछी दर्यो बनी भटक्या करू तो कोई आवी ने मने आ स्वप्न माथी काड़ जो ने अंतिम शिर्जेनू ने कदी एवू बने के सत्यशू ने स्वप्न शूनी खाई वच्चे हुँ कशे उंग्या करू ने कदी एवू बने के सत्यशू ने स्वप्न शूनी खाई वच्चे हुँ कशे उंग्या करू ने को अगोचर विश्वमा सावज अचानक एक लो जागी पडू ने कदी एवू बने के सत्यशू ने स्वप्न शूनी खाई वच्चे हुँ कशे उंग्या करू ने को अगोचर विश्वमा सावज अचानक एक लो जागी पड़ू जया मने वर्षो थी सूतेला बधा मानव मळ ने हुँ बधा ने स्वप्न माथी काडवा मत्या करू तो कोई आवी ने मने आ स्वप्न माथी काडवू ने कदी एउ बने के सत्य Ćओ ने स्वप्न शूनी खाई वच्चे हूं कशे उँग्या करू ने को अगोचर विश्वमा सावज अचानक एक लो जागी पड़ू जया मने वर्षोंति सूतेला बधा मानव मल ने हुँ बधा ने स्वप्न माथी काडवा मत्या करू तो कोई एक गीत नी थोड़ी पंगती हो छे के क्रश्णा विशे कोई कवी बाकी नीवे जने ना लख्यू है तो हुँ पणे माथी बाकात ना थी धारों के बेजा त्रेवी साने हवे चोवीस माँ पण जो क्रश्णा आवे तो ये शुम के चाल चाल हवे तो पूरी करिये एक अधूरी स्टोरी राधा सदियो थी जे ना की दूवे हवे कहुचू सोरी राधा हवे मड़े तो साथे रऊने गोकुड हूना छोडू यमना तीरे सेलफी लईने ट्वीटर उपर चोडू ने तने समयनी स्क्रीन उपर में मोर पिछ थी दोरी राधा चाल हवे तो पूरी करिये एक अधूरी स्टोरी राधा सदियो थी जे ना की दूवे हवे कहुचू सोरी राधा एक अंतिम गीच चाल राम नी परमिशन थी कवी एकी दू के उँ जाफरा बात्ती आऊ चो तो दरिया नू गीच चाल खारा खारा ने खारामा नाकी मीठे मोडू दू माना नी हामे हुँ रो दरिये जैने रो ने माना तो खाली जोवाना आकड़ियूना आहुं माना तो खाली जोवाना आकड़ियूना आहुं एनी पाहें हैंजड लई जै धीमे धीमे टोवू जाणे मोल यहंदू खोवू नो जाणे याहुं खोवू माना नी हामे हुँ रोवू दरिये जैने रोवू ना आहुड आनी गंधे कोई गिधडा उडता आवे आहूर आनी गंधे कोई गिधडा उड़ता आवे डील हचोडू मेली दैने आखे चार्ज परावे आहूर आनी गंधे कोई गिधडा उड़ता आवे डील हचोडू मेली दैने आखे चार्ज परावे ठोली ठोली खाता नेण ने छोड़ी दे जो हूँ तैं आख्यू भाड़े इनो जो नो भाड़े इजो तैं आख्यू भाड़े इनो जो नो भाड़े इजो माना नी हामे हूँ रो दरिये जैने रो झाल झाल